तो यह जहाज तो दोनों एक जिसे हैं लेकिन डिफरेंस है परसन ए और परसन बी में क्या डिफरेंस है वो हम समझते हैं व्यक्ति ए जो है उसको यह जहाज चलाना नहीं आता है वो इसको चलाना नहीं जानता है मतला उसे यह पता नहीं है कि इसके बटन्स कहां हैं अगर मुझे स्पीट बढ़ानी है तो मैं कैसे बढ़ा सकता हूं और अगर मुझे कोई direction लेनी है, तो वो direction में कैसे ले सकता हूँ, ये भी उसे पता नहीं है, मतलब जहाज के बारे में उसे कोई जानकारी नहीं है, लेकिन उसे जहाज को समुद्र में चलाना भी है, और कैसे न कैसे उससे पार भी जाना है, तो ये इस्ततिय विक्ति एक ही, साथ ही उसे ये भी पता नहीं है, कि अगर जहाज में लहरे आएंगी, या बहुत गहरे हिलो रहे आएंगी, तो मैं जहाज को किस तरीके से maintain करूंगा, इसका मतलब जो person A है, वो totally unskilled है, उसे कुछ भी पता नहीं है, हम बात करते है person B की, person B को भी जहाज चलाना है, लेकिन person B को ये अच्छे से पता है, कि वो कौन सा बटने जिससे दबाने से, जहाज जो है, तेज गती से चलेगा, कौन सा बटने जिससे दबाने से, जहाज की गती कम की जा सकती है, उसे जहाज की सारी functioning अच्छे से पता है, पूरा रोड में तैयार है कि उसे तरीके से किस रस्ते से कहां पहुंचना ये उसे बहुत अच्छे से क्लियर है कि साथ ही उसे यह भी अनभावए कि जब कभी हिलोरे आएंगी समुद्र में तो मुझे अपने जहाज को किस तरीके से हेंडल करना है किस तरीके से मेंटेन करना है तो आप इजिली समझ सकते हैं कि ए व्यक्ति जो है अपने इस्थान तक पहुच पाएगा या बी व्यक्ति पहुच पाएगा आपको क्या लगता है बी व्यक्ति डेफिनेटली बी एक ऐसा व्यक्ति है जो इजिली अपने इस्थान तक पहुच जाएगा क्योंकि वो कम्प्लीटली स्किल्ड है और उसे अपना लक्ष भी पता है और उसने उसके लिए रोड में भी तयार कर रखा है तो इसके भीतर क्या है एक तरह की अवेरनेस है वो अवेर है और तयार है और यह विक्ति जो है आनवेर है और नोन प्रिपेड भी है यही इस्ति हमारी स्टूडेंट्स की भी है ठीक है बिल्कुल यही कि यही स्तती हमारे स्टूडेंट की है ऐसे स्टूडेंट जिन्ह यह पता नहीं कि हम अमारे माइंड को किस तरीके से यूज में ले सकते हैं किस तरीके से उसका उप्योग करके हम आगे बढ़ सकते हैं और उसके साथ ही उनका कोई लक्ष भी निर्दा होता है तो जो हमारा आज का बच्चा है वो अधिकतर बच्चे एक इतर हैं उन्हें कोई जानकारी नहीं ना उनके लक्ष निर्दारी थे ना उन्होंने कोई रोड में बना रखा है ना वो माइंड को कैसे हैंडल करना यह जानते हैं साथ ही अगर कोई विपरीद इसके हमारा प्रिस्तिति आती है तो आप जानते है कि हमारा हमारा डामडोल हो जाता है उसको कैसे मेंटेन कर सकते हैं के से हैंडल door मैं हमारे इमोशन को को कोई जानकारी के बारे में अ Почему कोई kernel करना नहीं जानत कई ब्रिलियंट स्टुडेंट जो हमेशा फस्ट आए वो अगर क्लास में सेकंड आ गए या थर्ड आ गए किसी कारण से तो आत्मत्या कर लेते हैं इस तरह के कि जब इमोषन के इढ़र उनके माइं में में जब इमोषन आते हैं तो वो उसको इनलने कर पाते हैं तो इन इस सबको करना इमज़ा को ठीक करना और मायंड को हम किस तरीके से नविगेट कर सकते हैं यही समझने के लिए यह क्लास है एनल पी ठीक है इतना आपको समझ में आया कि यह सब्सक्राइब हमने इसको नॉर्मल भाशा में जो नाम दिया है वह है नूरो लिंग्वेस्टिक नू लाइफ प्रोग्राम हमने इसको नाम दिया है नू लाइफ प्रोग्राम लेकिन स्टाइकलोजी में इसको हम बोलते हैं नूरो लिंग्वेस्टिक ये क्या होता है इसको हम थोड़ा सा समझते हैं तो यहां जो एन है एन का मतला होता है हमारा nervous system seems के आपको आपकी बोडी में जो भी सूचना है आपको मिलती है जैसे म thé आपने कोई चीज देखी तो वह किया है अपने एक पेन देखा तो आपको यह पता लगा कर यह यह सारी सूचना है जो आपको देने कां करता है वो क्या होता है nervous system ल vendor and non-verbal language ल된 ब्रके लेंग्वेज तो सबस्टेया sana अपने हाव भाव से बताते हैं, ठीक है कई बार हम बिना बोले भी कई चीज बताते हैं, तो वो क्या होती है, नोन वर्बल लेंग्वेज, एन पी स्टेंड फॉर प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग का मतला होता है कोई structure, कोई particular way, तो आपके nervous system और आपकी language, आपकी nervous system और जो एक particular relation होता है, उसको हम बोलते हैं, neuro-linguistic programming, इसको थोड़ा और हम deep में समझने के लिए एक example लेते हैं, मान लीजिए कि एक व्यक्ति है ये A, और एक व्यक्ति है B, तो दोनों एक साप को देखते हैं, एक व्यक्ति A भी साप को देखता है, और ये व्यक्ति B भी साप को देखता है तो वो बुरी तरीगे से घबरा जाता है, आवा जारी है, है अब सभी हूं clear? और ये समझ में भी तो एक व्यक्ति है और बी एक व्यक्ति यह दोनों बी जब सांप को देखता है तो वह क्या होता है दर जाता है बहुत बुरी तरीके से डर जाता है और जो व्यक्ति है वह जब सांप को देखता है तो वह खुश हो जाता है क्योँ खुश खुश जाता है मैं बताओंगा आपको तो एक स्तविक है कि यह इसको देखके खुश जाता है और बी जो सांप को देखके बुरी तरीके से दर जाता है। और यह एक सपेरा है और इसे सांप से खेलना बहुत अच्छा लगता है यह बहुत आसानी से जानता है कि मुझे सांप को किस तरीके से पकड़ना है अब दोनों ने एक ही चीज को देखा सांप को और दोनों के लिए देंजर चीज है सांप एकी भी जान ले सकता है और बी की भी जान ले सकता है लेकिन बी जहां कम्प्लीटली डर गया महीं ए नहीं डरा तो इन दोनों के माइंड की जो प्रोग्रामिंग है वो अलग अलग हुई क्ला कर दोक्थ हारे को एन्दर ची ने जब को देखा तो उसके अंदर क्या हुआ और यह जो है वह सब्सक्रण को देखकर और खुश उग्या हुआ सुक्त थैह कि की तरह तॉम हम कर दे को सिंदा आ उस से पकड़ना सिखा दिया जया तो यह जो बी वाली प्रोग्रामिंग है इसको हम काई में चेंज कर सकते हैं एवाली ठीक है इसी तरीके से हम सभी स्टूडेंट की यह सभी विक्तियों की जो प्रोग्रामिंग होती है वो अलग-अलग होती है कोई बच्चा मेच को देखके खुश हो जाता है कि वा कितना अ इसा कर सकते हैं कि जो बच्चा मेच से कभी ड़ता हो वह खुश होने लगे मैच को देखके तो एनलपी का यूज क्या है एनलपी का यूज है कि हम खुद को धीरे-धीरे समझने की कोशिश करें गोड़ को बहतर करने कोशिश करेंगे और हम अपनी प्रोग्रामिंग को ठी करने की भी कोशिश करेंगे अब अपनी थर्ड पर चलते हैं यह आपको समझ में है सब्सक्राइब को यहां पर आपको एक माइंड दिखाई दे रहा है और साथ ही साथ यहां पर आपको कुछ एपस दिखाई दे रहे होंगे हम कंप्यूटर के युग में हैं हम saftware युग में जीजें सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने फोटो और अपनी जो भी जानकारिया है वो शेयर कर सकते हैं इसे तरीके से वाटसप है वाटसप के थ्रूबी हम एक दूसरे को मेसेज कर सकते हैं और बातचीत कर सकते हैं ऐसे हमारा माइंड भी क्या है एक software है और हर व्यक्ति का माइंड जो है एक अलग तरह का software है हर व्यक्ति का माइंड एक अलग तरीके का software है कि अगर हम उसमें कोई data डालते हैं तो उससे output कुछ different निकलता है ठीक है जिसे हमने देखा कि अगर कोई व्यक्ति सांप को देखता है तो एक व्यक्ति है जो डर जाता है और दूसरा वेक्ति है जो खुश को जाता है कि तो हम ने क्या डाला उसमें मैंड में हमने डाला एक इमेज सापकी और कुछ मैंड से क्या डिदार और कुछ मैंड से क्या निकला खुशी है तो हम कंपलीटलीBlue क्या कर सकते हैं माइड को चेंज करने के लिए जैसे हम software को अपडेट करते हैं आपने देखा होगा कि हमेशा एप हुर software में अपडेशन आता रहता है समय समय पर क्या अपने माइंड को update कर सकते हैं new life प्रोग्राम और na翌सीं के मैद्धियम्स है यह थोड़ा सा हमândेखते हैं हमारी पास पास लाइफ के बारे पास लाइफ मतलब आपने अभी तक जितने भी समय रहे हैं तो आपका लाइफ के प्रति एक एक एटिटूट या एक व्यू पेदा होता है आप जिन भी परिस्थितियों से गुजरे हैं वो सारी परिस्थितियों का इफेक्ट आपके माइंड पर होता ह तो कई बार क्या होता है जैसे एक student है और वो subject में पहले अच्छा नहीं कर पाया तो वो क्या करता है धीरे-धीरे वो एक धारणा बना लेता है उसके अंदर क्या होती है एक concept बिल्ड हो जाता है एक धारणा बन जाती है कि वो English में अच्छा नहीं है वो English में अच्छा नहीं है अब ये धारणा क्या करेगी ये धारणा उसको English में आगे भी कभी अच्छा नहीं होना देगी क्योंकि वो इसके लिए कभी प्रयास नहीं करेगा English के तो हो भी नहीं सकता हूँ, तो past life का क्या हुआ हमारे उपर, negative effect हुआ, इसी तरीके से कई तरह के emotion है, जो हमारे mind में है, जैसे मैं तो एक गुस्तेल व्यक्ति हूँ, अभी तक आप गुस्ता करते रहें, तो आपने एक धार्णा बना ली, कि मैं एक गुस्तेल व्यक्ति हूँ क्या होगा, आगे तक आप इसको ढोते रहेंगे और आप एक गुस्तेल व्यक्ति बने रहेंगे, अगर आप एक unsuccessful व्यक्ति अपने आपको मानने लगते हैं, तो क्या होता है, आप हमेशा unsuccessful व्यक्ति बने रहेंगे, तो यह सब क्या है, negative emotions है, यह सब क्या है, negative emotions है, और अगर हम इन निगेटिव इमोशन्स को अपनी लाइफ से डिलीट नहीं करते हैं हटाते नहीं है और पॉजिटिव इमोशन्स को बढ़ाते नहीं है तो हम लाइफ में पीछे रह जाते हैं हम लाइफ में हमेशा पीछे जाते हैं ठीक है तो हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि हमारे ठीक है चलो तो अगली स्लाइट पर आने से पहले हम मैं आपको एक कहानी बताता हूं उसको हम समझते हैं चलिए तो क्या होता है कि एक बार एक फादर अपने बच्चे से पूछता है कि अगर आपके पास दो डॉक्स हैं आपके पास दो डॉक्स हैं एक जो है बहुत अच्छा है उसमें सभी तरह के गुण है वह वफादार भी है ठीक है वह आपका अगर खाता है तो आपकी तरफ कुछ भी करने के लिए तैयार है आपके लिए ठीक है उसमें सारे वफादारी के गुण है और वह बहुत सहासी भी है अगर कोई मुसीबत आपके उपर आती है तो आपके के लिए जान देने के लिए भी तैयार है यह एक कुट्टे एक ही इस्तति है और एक और कुट्टा है भी जो की आपके घर खाता है लेकिन आपके लिए वह कुछ भी करने के लिए तैयार नहीं है और उसमें दुनिया भर के सारे अउगुन है वह बहुत गुस्तेल है और जित कि पावर में कोई डिफरेंस नहीं एसा निये कि बड़ा है एक चोटा है तो फादर अपने बच्चे से पूछता है कि मुझे बताओ कि इन दोनों में से कौन जीतेगा जब हम इन दोनों को लड़ाएंगे तो कौन जीतेगा तो आप बताएं बच्चों में से कोई माही उमा जीतेगा ए ए जीतेगा कौन सा खराब वाला च्छा वाला जाओ चलो ये हरशिता और आईए तो इसको भी कुछ बताएते है एक मिनिटर कि थोड़ा से स्टोरी को मैं रिपीट कर दूँगा ताकि उसको कुछ समझ मैं थीक है हर्षिता में एक स्टोरी शेर कर रहा हूं आपको आवाज आ रही है हर्षिता आवा जा रही है हां सर ठीक है मैं एक स्टोरी सुना रहा था बच्चों को क्लास में आप थोड़ा लेट हो गए चलिए तो तो एक फादर अपने बच्चे से यह पूछता है कि दो आपके पास अगर दो कुत्ते हैं दो डॉक्स है हैं और दोनों भी बराबर पावर के हैं एक बहुत अच्छा है और एक बहुत बुछा है एक जो है उसमें समें सभी तरह के गुण अरो बी जो है उसमें सारे इगavinव गुन है थीकए में नेगटिवлу पावर्स हैं तो आप को बताईए वह अपने बच्चे से पुछता है कि A और B दोनों को अगर हम लड़ाएंगे तो कौन जीतेगा तो आप लोगों में से कोई माही क्या जवाब दिया तो वह बच्चा कहता है कि मुझे नहीं पता कौन सा जीतेगा तो उसके फाइदार कहते हैं कि आप जिसे ज्यादा अच्छे से रखेंगे जिसे आप ज्यादा अच्छे से भोजन देंगे वो जीतेगा क्या यह सही है तो ठीक है ना अगर हम हमारे पास दो कोई भी जानवर हैं और अगर हम एक को अच्छा रख रहे हैं अच्छा खिला रहे हैं और एक को नहीं खिला रहे हैं तो वह दूसरा अपने आप कमजोर हो जाएगा ठीक है ना चाहे वह एक ही नसल के कुट्टे हो लेकिन वह कमजोर हो जाएंगे जिसे हम अच्छा ट्रीट नहीं करेंगे इसी तरीके से क्या होता है कि जब हम हमारे नेगेटिव जो क्वालिटीज हमारे बीतर हैं जो भी नेगेटिव अउगुण देते हैं मतलब उन पर ध्यान देते हैं उनको अटेंशन देते हैं हमेशा नेगेटिव सोचते रहते हैं जैसे अरे मैं कुछ अच्छा नहीं कर सकता हूं अरे मैं तो इस सब्जेक्ट में कमजोर हूं ठीक है अधिकतर लोग आपके पास ऐसे हैं जिनने देखके आपको गुस आपकी प्रोडटिवीटी को कम करते हैं अब जानते हैं आपसे पूझा करने के लिए या अच्छे जाने के लिए अचल कर लां के लिए क्यों की आफ और mature होती है अगर आप अच्छे थो को अँपने भीतर ला सके तो अ थीक है तो अब हम हमारे नेक्स लाइट के उपर चल रहे हैं पास्ट लाइफ के बारे में हमने देखा था कि पास्ट लाइफ का हमारी लाइफ पे क्या एफेक्ट होता है बहुत सारी नेगेटिविटी हमारे भीतर आ सकती है अगर हमारे साथ अगर हमारा पास्ट अच्छा नहीं है तो ठीक है चलिए नेक्स लाइड देखते हैं एपास मैंने एक है कि आपि पड़ा था उवर ने स्वोच अगर आप अवेर होते हैं तो क्या होता है आपको 20amentoate है मतलब कि अगर आप जागे वह आगर आप किसी चीज के प्रति सिन्स करना है कोई काम तो आप उसके लिए जागे होती तो आपके पास 20 होती है ठीके तो क्या होता है कि अगर हम अपनी life के प्रति जागे हुए नहीं है अगर हम ऐसे सोते सोते life में बस जो routine वर्क हो करते रहते हैं तो हमारी life वेसी चलती रहेगी जैसी आज है ठीके अगर आपको life में कुछ change करना है तो कहा चेंज करना पड़ेगा आपको अगर आपको लाइफ में चेंज करना है तो आपको अपने माइंड में चेंज करना पड़ेगा और माइंड में चेंज करने के लिए आपको क्या लेकर आनी पड़ेगी तो आप यहां पर आपको एक डॉक्टर दिखाई दे रहा होगा तो जब आप किसी डॉक्टर के पास जा जाते हैं तो सबसे पहले क्या करें सबसे पहले वो आपको चेक करता है कि आप्सक्राइब करता है कि आपकी बीमारी है कन है या कई बहुत है किThey कई तरीके से जब हम न्यूरो लेंग्वेस्टिक प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं हम अपने प्रति जागुरुक हो रहे हैं हम अपने प्रति क्या हो रहे हैं जागुरुक हो रहे हैं और यह जानने ही कोशिश कर रहे हैं कि हमारे भीतर क्या क्या है कौन से नेगेटिव एम सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो सबसे पहले आपको क्या करना यह जो अगर खुद पर वर्थ करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछी समय में बहुत भेतर हो सकते हैं देखें एक चीज है कि अगर आप वही करते रहेंगे जो आज तक करते आएं तो क्या होगा वही होगा जो अभी तक होता है ठीक है अगर हम वही करते रहें जो हम पहले करते रहें तो वही होगा जो हम जो हमरे साथ हुआ है अभी तो आपको क्या करना है सबसे पहले कुछ question है, जो अपने आप से पूचने है, सबसे पहले आपको, अपने आपको define करना है, who am I. आप अपने आपको who am I, मतलब मैं खुद को क्या समझता हूँ, क्या अपने बारे में जानता हूँ, मैं अपने बारे में क्या जानता हूँ. तो आप एक अपने लिए इसके NLP की क्लास के लिए कोपी बनाएंगे और उसमें यह सब लिखेंगे जो आप यह जो मैं बता रहा हूं वह करेंगे तो बहुत डेफिनेटली आपकी लाइफ में एक जबरदस्ट चेंज आएगा ठीक है मैं अपने बारे में क्या जानता हूं ठ ठीक है फिर मेरे लक्ष क्या है मेरे लक्ष क्या है यह आपको लिखना है आपको लिखना है आपकी स्ट्रेंथ क्या है आपकी स्ट्रेंथ क्या है यह लिखनी है और आपको अपनी वीक्नेस लिखनी है तो यह काम आपको करना है next class में हम लोग इससे आगे चर्चा करें, ठीक है, आपको ये लिखना है कि मैं क्या हूँ, मैं अपने आपको जो भी आप समझते हूँ, कि मैं इस चीज में कमजोर हूँ, मैं इस चीज में अच्छा हूँ, कम से कम एक पेज अपने बारे में लिखें, तो आप खुद को धीरे-धीरे जानने लगेंगे, फिर आप समझ पाएंगे कि आप कहां चेंज कर सकते हैं, कहां अपनी लाइफ में चेंज कर सकते हैं, कौपी पर लिखने पर बहुत डिफरेंस आता है, ठीक है? तो सिर्फ सोचना नहीं आपको लिखना है, अपनी strength भी लिखने हैं और अपनी weaknesses भी लिखने हैं कौन से subject में आप अच्छा कर पाते हैं क्यों कर पाते हैं तो जितना आप detail में लिखेंगे उतना आपको clear होगा जिबल होगा ठीक है नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले तो यह यह जो वीडियो है यह मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा तो आप इसको देख पाओगे ठीक है थ्री मिनिट और बचे हैं तो इसमें मैं आपको बता जेता हूं नेक्स्ट क्लास में हम क्या करने वाले नेक्स्ट क्लास में हम यह देखेंगे कि कॉंश्यस माइंड और अनकॉंश्यस माइंड क्या होता है जो हमारा माइंड है उसमें कॉंश्यस माइंड क्या होता है और अ होती है हो Tक हमारे बेन में अलग अलग तरे की इस तरह की वेव इस होती है यह जब हमारे माइन में अलफा हो अलफा बेनगा चल रही हो तो क्या कर पाते हैं कि donate fosse समय अच्छे से करना चाहिए तो यह इन चीजों के बारे में हम जानेंगे और हम प्रेक्टिकली हमारे emotion को कैसे handle कर सकते हैं यह समझेंगे तो अगली class हमारी इन सब चीजों के बारे में होगी तो तब तक के लिए आप क्या करेंगे इनके बारे में लिखेंगे देखिए अगर आपको अपना इलाज करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा इलाज करना है तो आपको पहले बीमारी को समझना पड़ेगा तो मैं जो कह रहा हूं उसको आपको अवोइड नहीं करना है इसको अच्छे से लिखना है और खुद की रखती हो पाएंगे और आप बहुत अच्छा कर पाएंगे ठीक है आज की क्लास आपको समझ में आई तो यह फॉर्टी मिनिट्स की आज हमारी क्लास थी इसमें काफी कम बच्चे एड़ हो पाए और कुछ लोग लेड़ भी आए तो उनको कम समझ में आया होगा लेकिन इसकी पूरी वीडियो में आपको गुरूप में सेंड करने वाला हूं तो आप उसमें देख सकते हैं ठीक है वन मिनिट और बचा है गुरूप में आप अपने क्वेश्चन लिख सकते हैं अगर आपको कोई चीज पूछनी है तो आप गुरूप में भेजिएगा तो मैं आपको क्लियर करने कोशिश करूंगा जो भी आपकी क्वेरीज हैं ठीक है हर सिता समझ में आया है ठीक है तो इसके लिए काफी बनाओ ये काफी इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है और कुछी समय में आपका लेवल दूसरों से डिफरेंट होगा ठीक है अगर आप अपने आपको प्रोग्रेसिव बनाना चाहते हैं तो जो कह रहें वो थोड़ कर पाएंगे कुछ प्रैक्टिकल चीजे नेक्स्ट क्लास में हम बताने वाले ठीक है आज के लिए इतना ही और और अब बस आपको वर्क करना है थोड़ा सा